नमस्कार स्वागत है आपका हमारे इस खास कारिक्रम में मैं हूँ आपके साथ मनुतेवतिया यूपी में मिट्टी के बरतन और दीपक बनाने वाले कुम्हारों की जीवन में विकास की रौश्णी लाने के लिए योगी सरकार ने एक विशेश पहल की है सरकार यूपी माटी कला पोर्ड की गठन कर कुम्हारों की जीवन को बदलने के प्रयास में जूटी है सरकार के इस फैसले से कुम्हार समुदाय काफी खुश है और अपने इस परामप्रागत वेबसाई की और लोटने लगा है इस पोर्ड के जरिये सरकार कुमारों के लिए मिट्टी की उपलब्दता सुनिश्चित कराने के साथ उनके लिए तक्निकी प्रसिक्षन की विवस्ता भी कर रही है सरकार के इस फैसले का लाप सूबे के लगबग 2 कुमार परिवारों को होगा तो चलिए दिखाते हैं आपको माटी की कला कैसे कर रही है कुमारों का भला इन दिनों यूपी में योगी सरकार एक और जहां पर्यावरण सरक्षन के नाम पर सद्यों से चले आ रहे मिटी से बनने वाले बर्तनों और कलात्मत वस्तों से जुड़े लग्यू उद्ध्यों को बढ़ावा देती नजर आ रही है तो वहीं दूसरी ओर ऐसा करके माटी कला के कारोबार से जुड़े सूबे के बदलती सामजिक आर्थिक और राश्नितिक परिवेश में आर्थिक विपनता का शिकार हो रहे प्रजापती यानि कुमार समाज को भी साधती नजर आ रही है माटी ने कहा कुमार से कुमारों ने कहा सरकार से सरकार ने लिया संग्यान अब कुमारों का होगा कल्यान यो तो योगी सरकार ने पिश्रे वर्ष 21 मई 2018 को प्रजापती समुदाई के जन प्रतिनिधी की मांग पर ना सर्फ 10 जुलाई 2018 को ही कैबनिट पैठक में ही माटी कला बोर्ट के गठन पर मोहर लगा दी बलकि जनवरी 2019 में ही मिट्टी के जर्ये विभिन कलात्मक वस्थों को बनाने वाले कुमारों और इस कला को बढ़ावा दे कर सूबे के दो करोड आबादी वाले प्रजापती समुदाई को साध लिया योगी ने 10 अशासकिय सदस्य भी नामित कर दिये दशकों से उपेख्षा की शिकार रहे माटी कला से जुड़े कुमार समुदाई के सामने दो वक्त की रोटी तक जुदाना मुश्किल हो गया था यही कारण है कि योगी सरकार के सरहानिय पहल से कुमार खुश है अधने योगी जी को समस्त प्रजापती समाज के और से आभार ब्यक्ति करूँगा कि एक ब्यक्ति नहीं चाहते तो वो मुझे भी MLC बना देते मंत्र मंदल में दे जाते कि और कहीं से प्रकर देते लेकिन पूरे समाज को दिहान में रख करके माटी कला बोर्ड का गठन किया इसके लिए समझत उत्त प्रजापती समाज के और से उनका आभार ब्यक्ति करता हूँ दूसरा यह है कि एक पहली बार देश की आजादी के बाद उत्त प्रदेश में जो सरकार आईये पहली ऐसी सरकार है जिनोंने समपूर उत्त प्रजापती समाज की चिंता की ऐसे में योगी सरकार द्वारा गठित माटी कला बोर द्वारा अप्रदेश में माटी कला एवा माटी शिर्प कला से संबंदित उद्ध्योगों के विकास के लिए तेजी से काम करना शुरू कर दिया गया है जिसके तहर सबसे पहले एक और जहां माटी कला से जुड़े कुमारों का सर्वे कराया जा रहा है और साथ ही उनके सामने आ रही मिट्टी जैसी विभिन समस्याओं की च्यानकारी भी हासिल की जा रही है वहीं दूसरी ओर सुबे की सभी जलादिकारियों को माटी कला से जुड़े कामगारों को मिट्टी मुहया कराई जाने का भी निर्देश जारी किया जा चुका है इतना ही नहीं एक लंबे समय से आर्थिक संकर्च और संसाधनों से जूच रहे माटिकला के कामगारों को बहतर उत्पादों के निर्मान के लिए प्रस्रिक्षत कर कामगारों के समूर को इलेक्ट्रोनिक चाक भी मुहया कराई जा रही है पहले सरकारों में मंत्री रहें, राज मंत्री रहें, कैमिनेट मंत्री रहें लेकिन समस्थ प्रजापती समाज के कारोवार को आगे बढ़ाने के लिए द्यान नहीं किसी ने दिया पहली सरकार है उत्तवदिस में जैसे में दूर दराज, गाउं, गलियों में, महलों में रहने वाले लोग सब की चिंता इस सरकार ने किये मैंने देखा है क्योंकि मैं भी उसी समास से आता हूँ पूरा परिवार मिट्टी के उद्दियों में पूरा दिन लगता था और रोटी उनके मुश्किल हो जाती थी इसलिए ये सारा काम बंद करके वो अन्य धंदों में चले गए अब क्योंकि इसको बढ़ावा देने के लिए गवोड का गठन गुआ है तो हमने सभी मंत्रियों को लिखा कि आप अपने विभाग को निर्देशत करिए कि वो मिट्टी के कुलणों का या मिट्टी के जो भी बरतनों की जरूरत हो तो उसका सत्पयोग करें इतना ही नहीं माटी कला बोड़ द्वारा माटी शिल्प कला से नवीन पिढ़ी को जोड़ने के साथ ही स्वरोजकार के अवसरों में वृधिक करने के लिए न सर्फ कच्चे माल की प्राप्ती के लिए नियमों में सरली करण किया जाएगा बलकि कुमहारी कला में इस्तमाल होने वाली मिट्टी को निकालने के लिए ग्राम पंचायतों में कारिकरों को निशुल्क पट्टों का आवंटन भी होगा लखनों से न्यूस 18 के लिए राजीव की रपोर्ट सुबे की योगी सरकार माटी कलापोर्ट के जरिये सुबे के कुमहारों को बड़ा तौफा देने जा रही है और उनके जीवन स्तर पर बदलाव के लिए कई कदम उठाने जा रही है योगी सरकार के इस कदम को लेकर कुमारों में खुशी तो है लेकिन वो क्या सोचते हैं और उनका काम कैसे चलता है कुमारों से बाच्चीत की है हमारे समवादाता राजीव डे इस वक्त में राजानी लखनों इस योजना बहुन से महज पांच किलो मेटर दूर देवी खेडा गाओं जहां आप देख सकते हैं कि कुमार विरादरी के लोग अपने काम में जूटे हुए हैं यह कुमार विरादरी के लोग इसी मिट्टी के जरिये तमाम वो ऐसे सुंदर बरत्र बनाते हैं जो वीदेशों तक बेचे जाते हैं आप देख सकते हैं कि अभी भी इनका वो काम जारी है ऐसे में हमारे साथ कुछ लोग मौजुद हैं जिसें सेंब बात करेंगे दादा इस वक्त काम दंदा कैसा चल ला है इस वक्त हमारा काम दंदा भूट धिला भी चल्दा गर्मी के विज़ेश काम होने पाता है मिट्टियां की परेसानी है मिट्टि खरीदना पड़ता है आट-900 रुपए की टाली लेते हैं और पानी की समस्या कम घंभी रहती है और हम आगे जो है गर्मी के मारे काम नहीं कर पाते हैं और हमाइपने बच्चों के लिए घ आजी मूल मिलता है क्या-क्या समस्या होती है यह अगर बस्त्री स्टेन बना रहे हैं यह पांच रुपए 10 रुपए की बिखती है कोई भी परता इसमें नहीं आ रहा है कम से कम इसमें कुछ बढ़के मिलें 10-20 रुपए बिखना चाहिए तब परता खाए माटिस भाव है परिवार के लोग सपोर्ट करते हैं आपका सहयोग करते हैं बच्चे बच्चों को इसमें कोई दिल्चास्पी है बच्चे लोग जो है तब हमें लोग परिशान है तो बच्चे क्या करेंगे बच्चे परिशान नेते हैं तो पढ़ाई लिखाई और यह सब खर्चा कैसे कि जिशी में हम लोग चलाते हैं किसी सब कार्ट त्वीट के अपने बच्चों को बढ़ाने के लिए थोड़ा बहुत उनकी फीस बाइन दे पाते हैं तो बच्चे जा ही नहीं पाते हैं स्कुल पढ़ने के लिए यही जब मजबूरियां हैं तो अब क्या बता हैं क्या सरकार तरग्सिम्यान को फिर दिवा फिर लुवह। कोई समस्ता नहीं है और मिट्टी जो है इसमें बड़ी मेहनत परती है इसको हम लोग फोड़ते हैं गड़े में भड़ते हैं पानी भड़ते हैं उसके बाद में छन्य च्छानते हैं और फिर उसको बर्फिक तिना जमाते हैं बर्फिक जमा के फिर बाहर निकालते हैं फिर आ कि बदर्ध को बढ़ाने के लिए इस माटी की काला को बढ़ाने के लिए कई योजना Ay सुरू किये हैं क्या लगता है कि उसे आपको आने वाले दिनों में कुछ लाब मिलेगा शरकार जो हमें में देर कि लाब चाक है और मिती है तो हमारा कारोबारागे बढ़ता रहेगा और अपने बच्चों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे उनके आगे भविशत बनाएंगे और सरकार से हमारी यही योजना है और यही सवाल होता है कि हमें कुछ लाब मिलना चाहिए परजापती भाईयों को और उससे हम लोग लाब उठाएं और आगे हमारे बच्चे पहली भार इस तरह से परजापती समाज के लिए कुमारों के लिए योगी सरकार ने कदम उठाए तो क्या आपको उमीद है कि योगी सरकार आगे भी आपका मदद करेंगे अब जो सरकार आये है उस सरकार को हम परजापती भाईयों को मदद दे और हम लोग उनका नाम है ल अब आपने पर ना गर है ना दौर है अपने मैदान में पड़े हुए हैं वसी में काम दंदा कर रहे हैं धूप में बच्चे भी परिसान होते हैं और बच्चों को हम आगे तरक्की नहीं कर पाते हैं तो जैसा कि आपने सुना इनका कहना है कि भले ही अभी तक सरकारे तो कई आई लेकिन लाब किसी ने नहीं मिला ऐसे में ने यह जरूर अम्मीद है कि योगी सरकार ने जो माटिकलाबोर्ट का गठन किया है और जो योजनाए सुरू की है उससे जरूर इनके आने वाले दिनों में लाब मिलेगा तो इनका भी कारोबार एक बार फिर से फलेगा फुलेगा और इनके बच्चे भी औरों की तरह तरक्की करेंगे कैमरा में रमेश के साथ राजी उप्रताथ सिंग न्यूजाटेन लखनाओ आजमगर जिले के निजामबाद की विश्व प्रश्रिद ब्लैक पॉट्री अब किसी परीचे का महताश नहीं है हस्त सिल्पियों के उत्पाद विदेशों में लोगों के डाइनिंग हॉल की शुभवड आ रहे हैं सरकार की कई महत्वकांची योशनाओ से इस उद्योग क्यों ना सिर्फ बढ़ावा मिल रहा है बलकि जो कुमार अत्वा शिल्पकार इस पेशे को छोड़ चुके थे सिर्फ वही नहीं अब तो पूरा परिवार इस उद्योग को सजाने और सवाने में जुटा हुआ है योगी सरकार मित्री करा बोज के जरिये इनका कल्यान करने में जुटी है आजमगर जिले का निजामबाद कस्वा मुगलकाल से ही काली मिट्टी के बरतन बनाने में लगा रहता है इस कला में लगे कारीगर अपनी कला से मिट्टी को आकार देकर विश्व में जिले की पहचान बना रहे है केंद्र वप्रदेश सरकार द्वारा हस्त शिल्पियों को पुरस्कृत किये जाने के साथ अबरिण की भी योशना ने इस उत्योग को पढ़ावा देने के लिए संजीवनी का काम किया है पूरा मुवला हमारा जो शेनाबात का है एक पुरा आजम नहीं पूरा हिंदस्तान में मिट्टी की वर्तन और मिलेक पाटरी की नाम से मसूर है और मतलब इसमें पिछले सरकार जब थी तभी हम मतलब इस पर विसे ध्यान नहीं दिया गया था लेकिन जब से मोधी सरकार मनलब योगी सरकार आई है तरसे मतलब कुछ इस पर ध्यान दिया जा रहा है योगी सरकार में अमनों को बहुत सी बेवसाय मिल रही है नई नई योजनाय मिल रही है और अमनों का दूसरा कोई बेवसाय नहीं है यही है यही हमारी रोजी रोटी है बहुत पीडियों से चलती आ रही है यही सब बच्चे बच्चे लगे रहते हैं इसी काम में शिल्पकारों की प्रोत्साहन के बाद तो कारिगर अपने हुनर से विश्व में ब्लाक पार्टरी वटेरा कोटा का परचम लहरा रही है अब यहां के दर्जनों गाउं की कुमार जो अपने परमपरागत व्यवसाय से दूर हो गए थे वे अब दुबारा इस उत्योग में लौचाए हैं यही नहीं अब पूरा परिवार अपने परमपरागत पेशे में पूरी तन्मयता से अपनी कला का प्रदशन करने में चुटा है शिल्पकार कहते हैं पहले तो वे अपने इस पेशे से काफी दूर हो गए थे लेकिन सरकार के प्रयासों से दम तोड़ रहे इस कला के प्रती एक बार फिर आस चगी है कर्या अपने बच्पन से कर रहा ह। मैं इसको 1986 से लगातार करता रहा है दो हर कुमारों को अगर इसमें कुछ फुट मिल जाए कि इस से जप् roam होगा पहले जो इस्थिती थी बहुत बेकार थी लेकिन जब से सरकार होई है मुदी की तब से इसमें बहुत बढ़ावा हुआ है पहले जो लोग छोड़के भाग रहे थे जब से इसमें बढ़ावा हुआ है तब से इसमें लोग आ रहे हैं करने की कोशिस कर रहे हैं प्रदेश के योगी सरकार के प्रियासों से ना सिर्फ दम तोड़ रहे इस उत्योग को बढ़ावा मिल रहा है बलकि सरकार के माटी कला बोट का गठन होने से दम तोड़ती इस कला को एक नया जीवन मिल गया है न्यूज 18 के लिए आजमगर से अभिशेक उबाध्याई की रिपोर्ट ब्रेक के बाद बहुत बहुत स्वागत है अब सभी का यूपी के सीम योगी ने माटी की कला से जुड़े समाज की जीवन में उमीदों का दिया रोशन किया है कुलहड, दी, पट के सुराही बनाते माटी के कला कारों को अब माटी कला बोर्ट मदद करेगा खुमारों में सरकार के इस कदम से अपना जीवन सर सवर जाने की उमीद जगी है ताज नगरी आगरा में चाक परनास्ती पपू परजापती की उंगलिया बड़ी शिदत से मिट्टी के दिये कुलहड और सुराही को आकार देती है लेकिन मिट्टी के महंगे हो जाने से पपू परजापती उदास थे ये आखिर अब उनका काम कैसे चलेगा लेकिन अब उन्हें चिंता करने की जरूरत नहीं रही अब माटी कला बोड पपू जैसे कुम्भकारों के लिए विकासात्मक गतीविध्यां संचालित करेगी और इनका जीवन स्तर भी सुधरेगा आगरा के जाधतर कुम्भकार परिबार खूब सारे मिटी के बर्तन बनाते हैं घड़ा से लेकर चाय की प्याली तक और बाकी मिटी के बर्तन इन परिवारों की ओर से बनाया जाता है इन्हें एक ट्रॉली मिटी 3,000 रुपिये में खरीदनी पड़ती है इन कुम्भकारों को उमीद है कि अब यूपी सरकार के आदेश के बाद इनके जीवन में सकारातमक परिवर्तन होगा योगी सरकार ने माटी के हुनरमंदों के लिए बड़ी पाल की है माटी कला बोल्ड का गठन किया है साथी साथ कुम्भकारों को किस तरह से मिट्टी आसानी से उपलब दो और उनका उत्पाद जो है कुलण वगएरा ये सरकारी दप्तरों में इसका इस्तेमाल हो इसको लेकर के माटी कला बोल्ड का जो गठन किया है उसको लेकर के कुम्हारों में एक नई उम्मीद जगी है कि इनका जीवन भी अब सवर जाएगा कैमरावन बंटी के साथ मिठी का प्रयोग विभिन प्रकार के गिरियू प्योगी वे कलात्पक वस्तुए आदी बनाने का प्रचलन सद्यो पुराना है मगर इस आधुनिक काल में मिठी की बनी वस्तुए बाजारों से गायब हो कई थी मगर अब सरकार मिठी का काम करने वाले कारिगरों वेशिल्पियों के वेबसाइट में व्रद्धी कराने के लिए माटी कला बोर्ड की जरिये प्रयास कर रही है कानपुर की कुमहार मंडी जहां पर पांस सो से अधिक परिवार रहते हैं जिनकी रोजी रोटी का साधन सर्व मिटी और मिटी से बनने वाले बरतन हैं 24 घंटे इस लाख में चात की रफदार कभी कम नहीं होती पछले कुछ वर्षों से बाजार से मिटी के बरतन गायब होने लगे थे और कुमहारों के सामने रोजी रोटी का संकत आंख़ड़ा हुआ था लेकिन अब सरकार की पहल के बाद कुमहारों में खुशी है कि अगर वो अच्छा बनाएंगे तो हम सरकार को अभी हमने बोट दिया तो फिर पिर चुनेंगे कुम्भकारों को सरकार की ओर से उठाये जा रहे इस कदम से काफी लाग होगा इनकी उपियों गिता भी बढ़ेगी और माती शिल्ब कला के माध्यम से कारिगरों को स्वरोजगार के अफसर उपलब्द कराने के साथ इन्हीं प्रसिक्षन भी दिया जाएगा इस बात के लिए कुम्भकार योगी सरकार को धन्यवाद दे रहे हैं हाँ बिल्कुल देंगे, इससे ज़्यादा देंगे सब्सक्राइब कानपूर की कुमार मंडी में खड़ा हूँ जहां 500 स्यादा घर है और हर घर में हाथ में हुनर है आप देख सकते हैं कि किस तरह लोग अपने हुनर का इस्तिमाल करते हैं और दो जून की रोटी जुताने के लिए जत्तो जहत करते हैं गर्मी बारिश ठंडी कि इसी की परवानी करते हैं यहां बच्चों के खिलोने से लेके बुगली, मठका, सुराई, हुंडे, चक्की ऐसा कोई चीज नहीं है जो यह न बनाते हूं चुनाव आते ही प्रजापती समाज हर वेक्ति को याद आता है और चुनाव के बाद लोग इने भूल जाते हैं यह इनकी पीड़ा है, मगर सरकार द्वारा मिट्टी कला बोड का गठन करने के बाद से इन्हें आज जागी है कि इनकी भी दिशा और दशा बदलेगी विजिनलेस्ट आशिश पंड़े के साथ अमिद गंजू, निउस 18 कानपौर और इसी के साथ हमारे इस खास कारिक्रम में इतना ही नमस्कार